तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बता रहा हूँ Samsung Galaxy में जो इन डिस्प्ले fingerprint सेंसर होता है उसको वर्किंग में फास्ट कैसे कर सकें, या बोल सकते हैं उसको फास्ट कैसे कर सकें ताकि आपका मोबाइल क्विकली अनलॉक हो जाए आपकी फिंगरप्रिंट से। तो आगे आपको मैं कुछ टिप्स बताने वाला हूँ, उसको अगर आप फॉलो करेंगे तो डेफिनेटली आपका मोबाइल भी बहुत क्विकली फास्टली अनलॉक हो जाएगा, जो कि मैंने अपने मोबाइल में करके देखा है दोस्तों। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ये आप समझ पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको कुछ स्टेप बताने वाला हूं, उसको फॉलो करेंगे तो आपके मोबाइल का डिस्प्ले fingerprint सेंसर वो फास्ट काम करने लगेगा। सबसे पहले यहाँ पर एक सेटिंग को आपको इनेबल करना है, वो है बैटरी ऑप्टिमाइजेशन का। उससे होता क्या है दोस्तों, बैकग्राउंड में जो fingerprint सेंसर है आपके मोबाइल की बैटरी को खाता है, बट वो अपनी स्पीड में वर्किंग पीछे करता रहता है और उससे आपके मोबाइल की जो स्पीड है वो तेज हो जाती है। तो आपको उसको पहले उसकी परमिशन देनी है। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ जाना है आपको अपने मोबाइल की सेटिंग पे। मोबाइल की सेटिंग पे जाने के बाद आपको नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ मिलेगा ऐप्स वाला ऑप्शन, आपको उसके अंदर जाना है। उस ऐप्स वाले ऑप्शन में जाने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर जो थ्री लाइंस ये मिल रही है आपको your apps में, इसमें जाना है और यहाँ पर इसको शो सिस्टम ऐप्स को इनेबल करके और ओके कर देना है। जैसे ही आप ओके करेंगे, ओके करने के बाद आपको यहाँ पर लिखना है बायोमेट्रिक। आप बायोमेट्रिक लिखेंगे या बायो लिखेंगे तो आपको मिल जाएगा com dot Samsung dot android dot biometric. आपको उस पर क्लिक कर लेना है। बायोमेट्रिक ऐप सेटिंग, आपको उस पर क्लिक कर लेना है। उस पर क्लिक करने के बाद नीचे आएंगे, बैटरी वाला ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, आपको उस पर क्लिक करना है। बाय डिफॉल्ट ये ऑप्टिमाइज पे रहता है, आपको ऑप्टिमाइज से हटा के आर रिस्ट्रिक्टेड पे करना है। इसका मतलब क्या है, allow this app to use battery in the background without restrictions that may reduce your battery life. मतलब कि हम इसको कोई प्रॉब्लम नहीं है, बैकग्राउंड में हमारे मोबाइल की बैटरी यूज करेगा तो हमें कोई दिक्कत नहीं है। इससे होगा कि जो बैटरी, जो fingerprint सेंसर है वो बैटरी तो लेगा, बैकग्राउंड में चलेगा तो, बट उसकी स्पीड वहां पर तेज हो जाएगी। सबसे पहली सेटिंग आपको इसको इनेबल कर लेना है। उसके बाद दोस्तों सेकंड जो बताने वाला हूँ, सेकंड के लिए आपको करना क्या है, पहले तो मैं आपको फर्स्ट आपको इसको इनेबल कर लेना है। इनेबल करने के बाद मैं अब अनलॉक कर लॉक कर देता हूँ। लॉक करने के बाद अनलॉक करता हूँ। आप देखेंगे अब यहाँ पर पहले मेरा ऐसा अनलॉक हो रहा है। उसके बाद आपको करना क्या है, वापस यहीं जाना है सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद आपको जाना है यहाँ पर बायोमेट्रिक वाले ऑप्शन पे, बायोमेट्रिक सिक्योरिटी पे। उसमें जाने के बाद आपको जाना है fingerprint पे। fingerprint पे जाने के बाद यहाँ पर ऑप्शन मिलता है आपको, तो ये आपको ऑप्शन मिलता है शो एनिमेशन में अनलॉक। एनिमेशन कैसे आप देखेंगे, जैसे कि आप यहाँ पर अनलॉक करेंगे तो ये एनिमेशन आपको दिख रहा होगा, दिख रहा है आपको एनिमेशन, ये एनिमेशन होता है। तो ये ऑफ करने के लिए, इससे भी आपके मोबाइल के जो fingerprint सेंसर है स्पीड में फर्क आता है। तो वापस बायोमेट्रिक पे जाना है आपको, यहाँ पर जाना है। यहाँ जाने के बाद आपको शो बायोमेट्रिक पे अनलॉक पे इस पर क्लिक कर देना है। अब क्या होगा, अब वो वहाँ पर नहीं दिखेगा, आपको देख रहे हैं अब कोई भी वो नहीं दिखेगा और फास्टली वहाँ पर वर्क करेगा। उसके बाद दोस्तों जो थर्ड स्टेप करनी है, थर्ड स्टेप में आपको करना क्या है, यहाँ पर अपने एक fingerprint को और इनेबल करना है। आपने जैसे कि मैं आप देख रहे हैं, मैंने यहाँ पर तीन fingerprint इनेबल होते हैं, मैंने यहाँ पर दो कर रखे हैं, एक लेफ्ट थंब और राइट थंब। यूजली लोग यही करते हैं, लेफ्ट और राइट थंब। यहाँ पर आप तीसरे में आपको करना क्या है, दोनों को कंबाइन करके यहाँ पर ऐड करना है। कैसे, आपको यहाँ ऐड पे जाना है। ऐड पे जाने के बाद जैसे कि मैंने यहाँ पर फर्स्ट बार ये वाला थंब रखा, फर्स्ट मैंने यहाँ रखा, सेकंड ये वाला रखा, थर्ड ऐसे रखा। मतलब आपको सेपरेट सेपरेट अलग अलग करके दोनों को एक बार इनरोल कर लेना है, एक बार ये वाला, एक बार ये वाला। तो आपको ऐसे करके इसको पूरी तरह से इनरोल कर लेना है। मैं इसको फटाफट कर लेता हूँ इनरोल। तो दोनों को आपने एक ही में कर लिया, मतलब कि अब आपके दो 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 अंगूठे या बोल सकते हैं दो दो आपके फिंगरप्रिंट वहाँ पर ऐड हो गए। अब क्या होगा, आप दोनों में जब भी मैं करूँगा तो वहाँ पर और फास्टली हो जाएगा, जो पहले से फास्ट था अब और फास्ट हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर और फास्ट यहाँ पर हो रहा है। तो ये हो गया आपका तीसरा टिप। उसके बाद जो लास्ट टिप बताया वो और बता देता हूँ दोस्तों। यहाँ पर आपको करना क्या है, लास्ट टिप वैसे कोई काम का नहीं है, हो सकता है उससे भी आपको फर्क पड़े। अगर ये जो तीन स्टेप मैंने बताई, अगर तीन स्टेप करने के बाद भी अगर आपका फिंगरप्रिंट तेज काम नहीं कर रहा है, जैसे कि मेरा आप देख सकते हैं कितना फास्ट काम कर रहा है। अगर मैं यहाँ पर यूँ करूँगा, यहाँ पर मैंने यूँ करा और हल्का सा यूँ रखूँगा और मेरा यहाँ पर फिंगरप्रिंट काम कर रहा है। अगर आपका नहीं काम कर रहा तो आपको एक ऑप्शन और लगाना है, यहाँ पर उसको इनेबल करना है। उसके लिए आपको जाना है डिस्प्ले में। डिस्प्ले में जाने के बाद आपको नीचे की तरफ जाएंगे, आपको एक ऑप्शन मिलेगा टर्न सेंसिटिविटी वाले का। ये ऑप्शन जब यूज़ करना चाहिए अगर आप अपने मोबाइल में कोई स्क्रीन प्रोटेक्टर यूज़ कर सकते हैं या करते हैं, सॉरी स्क्रीन प्रोटेक्टर अगर आप यूज़ करते हैं तो आपको इसको इनेबल करना है। उससे क्या होगा, जो टच की जो कैपेसिटी और ज़्यादा बढ़ जाएगी और फास्टली टच काम करता है अगर आपने कोई अपने मोबाइल पर स्क्रीन गार्ड लगा के रखा हो। अगर अब मैं उसको अनलॉक करके लॉक अनलॉक करूंगा तो आप देखेंगे और यहाँ पर स्पीड फास्ट हो गई है। तो ये मैंने जो चार टिप्स बताए हैं बहुत ही काम के, इसको अगर आप फॉलो करेंगे तो डेफिनेटली आपके मोबाइल का जो फिंगरप्रिंट स्कैनर है वो फास्ट हो जाएगा। उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो thank you.
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आएगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज लाइक जरूर करें। अगर आपको लगता है उसमें मेरी वीडियो कुछ कभी तो मुझे डिसलाइक कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे डायरेक्टली कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर हम डायरेक्टली इंस्टाग्राम पर डीएम करके ही पूछ सकते हैं। और सबसे जरूरी चीज दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है प्लीज मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो का अपडेट आपको सबसे पहले मिले। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।